हाल अगला कोशन क्या हुआ है अगला कोशन कह रहा है तो इसका सइस मैं आपको आपको को देंगे तो आम लोग को डिस्टन स्फामिला लाजाना है है P Q S R P S and Q R हम लोगों को find करना है और देख रहे हैं क्या Pugisite spell congruent R यह क्या अगर R यह तो हाँ यह kilogram है यह तो नहीं है तो start करते हैं तो P point क्या दिया गया है 2 comma minus 2 श्क्राइब ले लेंगे x1 comma y1 Q point क्या दिया गया 7 comma 3 इसको मोग ले लेंगे x2 comma y2 R point दिया गया 11 comma and s1 दिया 6 comma minus 6 इसको मोग ले लेंगे x4 comma y4 x4 comma y4 x4 comma y4 so x1 Q value K x1 Q value i2 y1 Q value I minus 2 x2 Q value I7 y2 Q value I 3 x3 Q value I11 y3 Q value I minus 1 x4 Q value I6 y4 Q value I minus 6 तो यह डिस्टे निकालते है PQ, SR, PS, NQR तो सबसे पहले PQ निकालते है, PQ क्या होगा, PQ होगा PNQ देखा भी, PQ, तो X1, Y1, X2, Y2, तो formula क्या बनेगा formula बनेगा, X2-X1, the whole square, plus Y2-7, the whole square तो X2 क्या हो जागा, X2 हो जागा, 7-2, the whole square, plus 3, minus or minus 2 क्या हो जागा, plus 3, plus 2, the whole square, तो distance क्या एगा, 5 square, plus 5 square, कैनी क्या हो, 25 plus 25, कैनी root 50, कैनी PQ का distance क्या, PQ हो root 50, अभी PQ आ गया, अभी एसा निकालते, ऐसा क्या होगा, PQ, PQ एन ऐसा जेना, तो ऐसा क्या होगा, S, अभी रखो, S, R, X3, Y3, and X4, Y4, so यह क्या होगा, X4-X3, the whole square, plus Y4-Y3, the whole square, X4 देखो, X4 दिया गया, 6-11, the whole square, plus Y4 दिया गया, एसा क्या होगा, minus 5 का स्पएर, और minus 6 प्लस होगा, minus 5, दिया गया, minus 5 का स्पएर, तो यह क्या होगा, 25 प्लस 25, अभी रूट 50, अभी बाकि दिस्टेंस, P, S, and Q, R, निकालते, तो दिस्टेंस, P, S, क्या होगा, दिस्टेंस, P, S, X, तो P, क्या है, X1, Y1, ऐसे, X4, Y4, तो X4, minus X1, the whole square, plus Y4, minus 5, the whole square, अभी X4 कोदिया, देखा, X4 कोदिया गया है, 6, X, X1 कोदिया, 2, so 6, minus 2, the whole square, plus Y4, minus 6, Y1, minus 2, so, minus 6, minus or minus 2, the whole square, so, क्या होगा, 4 कोदिया, minus 6, plus 2, minus 4, होता है, minus 4 कोदिया, so, क्या होगा, यह होगा, 16, plus 16, and here, root 32, so, P, S, क्या है, P, S, I root 32, अभी देखो, P, S, B, आगया, अभी Q, R, निकालते, तो Q, R क्या होगा, Q, R होगा, Q, R, Q, and R, so, X2, Y2, and X3, Y3, to formula होगा, X3, minus X2, the whole square, Y3, minus Y2, the whole square, X3 का value, X3 का दिया गया है, 11, और यह क्या दिया है, 7, so, 11, minus 7, the whole square, और यह क्या दिया गया, Y3 दिया गया, minus 1, minus 1, Grandpa, यह दीफि, minus 1, minus 3, so, यह क्या होगा, यह होगा, 4, ¥2, plus minus 6, so, यह क्या होगा, 16, plus 6, so, PQ, SR, PS, and QR, है में और दिस्ट का लिया, अभी देफोर, जो देखते हैं अपोजिसाइट्स कॉंगरेंट आ रही किया, PQ अपना आया, PQ आया 50, फिर SRI रूट 50, PSI रूट 32, and QRBI रूट 32, तो PQ अपना आया, SRI के, and PS इक्वाल आया, QR के, यहानि अपोजिसाइट्स, यहानि क्या हो, आपोजिसाइट्स, इक्वाल रूट अपोजिसाइट्स जी को लोगी तो ए पैलोग्राम की प्रापर्टी को साथिस्कार कर रहा है, यानि, कोडिलेटर, PQ, R, S, इस पैलोग्राम, and PQ, R, S, R, वर्टाइस, आपैलोग्राम, अपोजिसाइट्स, आपैलोग्राम, हमने बस पैलोग्राम की प्रापर्टी का यूज़ किया, कि उसके अपोजिसाइट्स, कॉंगरेंट होती है, होती है और हमने देखा कि अपोजी साइस कॉंगरेंट आ रही है आ रही है तो हम लोग बोले कि यह और यह पैलोग्राम है एंड पीक्यू आरेस अधी वर्टाइसस अफ पैलोग्राम है तो अभी जैसे कि हमने यह कुश्चिंग है अभी अगला कुश्चन देखो अगले कि सभी साइट कॉंगरेंट होती है तो रॉंबस क्या होता है अगर यह कॉला तो हम दों प्यादेंगे कि यह रॉंबस है तो एकतम उसी के सिमिलर कौष्चन है हम लगको a b b c c d and a c find करना रहेगा तुक करते हैं तो देखो a पॉंट दिया गया है बाइनस पुल कौँट सब्सक्या लगा हम इसे एक्स ओं कौँटमवाई बन ले लूगा और जो B. दिया गया हो माइनस 1 कामा 2 दिया गया जिसको में X2 काम Y2 ले लूँगा C. दिया गया हो 8 काम 5 दिया गया है जिसको में X3 काम Y3 ले लूँगा और जो B. दिया गया हो 5 काम माइनस 4 ले लोँगा जिसको में X4 काम Y4 लोगा तो X1 की वालु की आए, माइनस 4, Y1 की वालु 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 क square plus y2 minus y1 the whole square अभी दो, X2 कोई या दीगे, minus 1, y1, x2 कोई वाल्यू, minus 4, so minus minus plus oh जायगा, now whole square plus y2 कोई दीगे 2, और ये क्या दीगे, 7y1 स्क्राइब कि क्या हो थो एका स्क्कूर्ड फ्लस स्याज्टाइब तो यह क्या हो जाएगा, 1 का स्क्राइर हो जाएगा 9, 5 का स्क्राइर हो जाएगा 25, यहाँ पर 5, 1 की वैल्यू, माइनस 7 दी गई है, एक मिस्टेक, यहाँ पर माइनस 7 दाएगा, तो यह माइनस माइनस प्लस हो जाएगा, तो यह क्या हो जाएगा, यह 9 हो जाएगा, चो ये हो गया 9 पस्थेर पो नाइंड का स्थेर क्या हो जागा आन का स्थेर हो जागा 81 कि क्वा कÈ इक 9 प्लीस हों क्या आगया रूक्त 9 तो दिस्टेंस से बडिस्टेंस ची रूट 9 तो डिस्टेंस से फेया रूक्त 99 अभी क्ञेस धिस्तेंस से बहुत करते हैं बीसी बार्मला लगाओ आपल बीची कहा x3 y3 x2 y2 so x3 minus x2 the whole square plus y3 minus y2 the whole square so यह क्या हो दायगा x3 की वाल्यू देपो x3 की वाल्यू देगा 8 minus or minus 1 यहाँ दायगा plus 8 plus 1 the whole square y3 की वाल्यू देगा यह 2 and 5 minus 2 the whole square यह क्या हो यह हो 9 square plus 5 का square अभी अभी हमने देखा था थी का स्क्वेर तो 9 स्क्वेर प्लस 3 स्क्वेर क्या हो रूट 19 तो BC क्या है अगला देखते हैं अगला क्या बोला है सीडी तो डिस्टेंस सीडी अभी देखों सी एंडी तो एक्सफोर और एक्सट्री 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 होल स्क्वेर मैं इसको तो साइड में लिख देता हूं एक्सट्री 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 प्लस का दिया गया माइनसस पोड़न काज्वाइने दिस्टेंस था-2-7-2- Ananto तो डिस्तेंस सीडी का रूट नहीं थे सब्सक्राइब दिख्वों तीडी हो गया अभी एसी निकालते है अधी एलडी है तो डिस्टेंस एली निकालते है तो डिस्टेंस एली क्या होगा ad dx4 y4a or ax1 y1a so x1 – x4 – x1 ×1 क्याल सीजिट गोल स्क्राइब y4 minus y1 the whole square x4 के वाल के अगे दिए ये 4 y1 x1 के वाल के दिए ये ये minus 4 minus 4 so 5 5 minus or minus 4 5 plus 4 the whole square plus 5 4 की वाल के दिए देखो minus 4 और y1 की वाल के दिए दिए गई है minus 7 minus 4 minus or minus 7 distance क्या हो गया 9 का square minus 4 plus 3 क्या हो जागा 3 2 का square जैसे क्या हो गया रूट 90 जैसे कि हमने देखा था समय जो 4 वो distance हमने find कर दिया means a b root 90 है b c b root 90 है c d b root 90 है and a d b root 90 है so क्योंकि यह सम दिस्टेंस इक्वाल है हम लोग क्या सकते all sides all sides are congruent therefore body letter body letter a b c d is the rhombus and a b c d are vertices of rhombus is the co-ordialator rhombus हो गया और यह बाकि इसके वरटाइसस हो गया तो एकदम सीमिलर था कोश्चन नम्ब फिर जैसे रेक्टेंगल बोला था और रॉम्बस बोला था अभी कोश्चन नम्र 8 तेहां कि आ रहे हैं बोला है कि शोड़ अट पॉइंट A, B, C आधी वर्टैसिस अफ इक्विलेटर ट्रेंगल तो जहांसे कि वहां पे रॉम्बस था रेक्टेंगल ता है यहां पे इक्विलेटर ट्रेंगल आ गया तो इक्विलेटर ट्रेंगल होता है इक्विलेटर ट्रेंगल की क्या प्रॉपर्टी है इक्विलेटर ट्रेंगल की जो साइट्स रहती है वह में सब फॉंगरेंट रहती है मिन्स आपका a, b, b, c and a, c हमें से equal आएगा equalator triangle की property है so हमें वही करना है वापस हमें देखना है कि यह equal आ रहा है क्या so a क्या दिया गया 1, 2 दिया गया इसे मैं ले लोगा x1, y1 b क्या दिया गया b दिया गया 1, 6 इसे मैं ले लोगा x2, y2 and c क्या दिया गया c दिया गया 1 plus 2 root 3 comma 4 so मैं इसे ले लोगा x3, y3 so आपका जो x1 है y1, y1 है y2 x2 है 1 y2 है 6 x3 है 1 plus 2 root 3 और y3 है 4 so अगया आपको दिस्टंस दिस्टंस a, b क्या होगा सब भी कोशन बादे सिमिलर है अभी a, b क्या है a, b है x2, y2 or x1, y1 so क्या होगा फॉल x2 minus x1 दिया होगा plus y2 minus y1 दिया होगा x2 की वैल्यू दिया होगा x2 की वैल्यू दिके ये 1 1 minus 1 दिया होगा plus y2 की वैल्यू दिके 6 minus 2 दिया होगा त्यों क्या हो जागा जिरो प्लस 4 स्क्वेर 4 स्क्वेर क्या होगा 4 तो a, b क्या है a, b, a, f, our a, b, kya, a, b, our a, b, kya, a, b, our अभी दो a, b, four आ गया अभी आगे देखते है आगे b, c, नीकाला है तो b, c, क्या होगा b, c, होगा PC होगा X2, Y2 and X3, Y3 तो X3 minus X2 the whole square plus Y3 minus Y2 the whole square अभी देखो X3 की value क्या दी गई है? X3 की value दी गई है 1 plus 2 root 3 minus of X2 की value क्या दी गई है? 1 whole square plus Y3 की value क्या दी गई है? 4 minus 6 the whole square तो क्या हो गया? plus 1 minus 1 की एंचल हो गया? तो 2 root 3 का whole square plus minus 2 का whole square अभी देखो 2 root 3, तो 2 का square 4 होगा और ती का square root 3 का square 3 होगा तो 2 into 3 क्या हो जाएगा? 6, sorry 4 into 3 क्या हो जाएगा? 12 तो 4 हो, और 2 सका square 4 और 6 का square 2 तो 4 और 2 का square 2 का square 4 तो क्या होगा? 12 प्लस 4 तो क्या होगा? यह होगा 16 तो क्या होगा?नटी फॉर है? स्क्राइवियर आपि आपी तका और पार श्तरगनें जांड मीधाई जाओं समय फेर आपらい का स्कया का अ कुछा ली icons हूं पिछेए हूंद प्रूम्हें थाओं सांट व करिए टू स्क्राइब क्या जाएगा या जाएगा रूट 16 या जाएगा फोर तो एसी क्या है एसी भी फोर है जो हमने तीनों डिस्टन निकाले तो अपना ए बी बी सी और एसी फोर आया देफ़ोर ट्रेंगल ए बी सी इक्वेलेटर ट्रेंगल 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 तो यहां पे आपने question no. 4, 5, 6 and 8 complete हो गया है, थीनों एकदम similar थे, kilogram, rhombus and vertices of equilator triangle proof करना था, तो आपने distance point ला और उनके कुछ properties का यूज़ करके RM से find कर लिया, अब अगला question है question no. 7, question no. 7 क्या कहता है, find x if the distance between points x, 7 and 1, 15 is 10, अभी देखो, x point करने के हैं, अभी जो अपना L point दिया गया है, x, 7 दिया गया है, तो मैं इसे x comma y ले लेता हूं, और जो अपना m point दिया गया है, 7, 15 दिया है, तो मैं इसे x , काई तो योगे तो सब्सक्राइब एगा है इस बार हम को दिसमंट करना। है इस हम सब्सक्राइब दिखें sitting लिए तिक यह सब्सक्राइब सब्सक्राइब deja यह हम लोग को 10 दिया गया औरेडी तो X1 देखो, X1 क्या है? 1, X हमको फाइंड करना है, प्लस Y1 देखो, Y1 दिया गया 15, Y हमको फाइंड करना है, स्री, Y का वैली दिया गया 7, तो क्या हो जाएगा? अभी देखो, मैं इसको ले लेता हूँ, X-1 दि होल स्क्वार प्लस, अभी दखो, 15-7 क्या हैगा? 8, तो 8 का स्क्वार, अभी अभी दखो, अभी यह स्क्वार रूट है, तो स्क्वार ले लेते हैं, दोनों साइट टेकिंग स्क्वार, स्क्वार ले लेंगे तो क्या हो जाएगा? 100 is equal to 1 minus X दि होल स्क्वार, अभी 8 का स्क्वार क्या हो जाएगा? 64, तो इदा देखो, अभी यह क्या हो जाएगा? यह हो जाएगा, x minus 1 दी whole square is equal to 100 minus 64. So, 100 minus 64 क्या आजाएगा? 36. अभी square root ले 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 तो दोनों side taking square root. So, square root लेंगे तो क्या आएगा? square root लेंगे तो आएगा x minus 1, 1 minus x is equal to plus minus 6. क्योंकि 36 किसका square root है? plus minus 6 का. So, अभी देखको, यहाँ पे x की दो value आख सकती है. अपना आया, 1 minus x is equal to plus minus 6. So, ऐसा हो सकता है, एक बार लेंगे, 1 minus x is equal to 6. और दूसी बार हो सकता है, 1 minus x is equal to minus 6. So, इजर x की value क्या है? इजर आगी 1 minus 6, यानि x की value हो गई minus 4. इजर लिख सकते है, 1 plus 6, 1 plus 6 is equal to x, एक सी दूसी बार लेंगे, 7. So, जो हमें x find करना था, उसकी दो values हो सकती है, या तो minus 5 is 7. So, यह question भी होगा. इसमें हमने क्या क्या? इसमें हमने थोड़ा converse गया है, हम लोग की, हमको L, M के coordinate हर बार देखे रहते थे, इसमें दिस्टेंज में होगा है, इसमें दिस्टेंज दिया गया और एक coordinate find करना था, तो simply हम लोग उने distance formula में आज्योगा, दी के ये values, वो फूट कर दी और एक unknown था, वो find कर लिया. तो यहां पर हो गया आपका exercise 5.1 complete, coordinate geometric exercise 5.1 यहां पर आपका complete हो गया, भी हम लोग आग ले बार start करना 5.2.